नमस्कार दोस्तों, GYAN VIGYAN के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि RRB NTPC CBT1 का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है और आप सभी ने अपने रोल नंबर, अपने मार्क्स देख लिए होंगे, ठीक है। तो उसी के बारे में हम बात करना चाहेंगे कि आप सभी को पता है कि हैंडीकैप की कट ऑफ भी काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा अनएक्सेप्टेड चली गई है, खास करके ट्वेल्थ जोन, ट्वेल्थ वाले बच्चों की, जिनको, जिन्होंने ट्वेल्थ से फॉर्म फिलअप किया था, उनकी कट ऑफ जो है बहुत हाई चली गई है कंपैरिजन टू ग्रेजुएशन, ठीक है। ग्रेजुएशन और ग्रेजुएशन के बच्चे भी उसमें आ गए हैं, तो उन्होंने जो है इस तरीके से जो किया है वो बहुत ही ज़्यादा गलत किया है। पूरा जो यूट्यूब पर बड़े-बड़े टीचर हैं वो लगे हुए हैं, बाकी जितने भी छात्र हैं वो सभी चाह रहे हैं कि रिवाइज रिजल्ट हो, और हमारा कहना भी यही है कि रिवाइज रिजल्ट हो, क्योंकि उसमें देखिए 20 गुना जो कैंडिडेट थे वो जाने थे, लेकिन उन्होंने 20 गुना रोल नंबर ही वहाँ पर लिए हैं, और 20 गुना में तो आपका जो अगर हम बात करें कैंडिडेट की तो कहीं ना कहीं उन्होंने 4 लाख के आसपास कैंडिडेट लिए हैं, जिसमें काफ़ी नुकसान हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर हम बात करें आपके सी बी टी वन की, जो आपके देखिए सी बी टी वन में इलाहाबाद जोन की अगर हम बात करें तो इलाहाबाद जोन में काफ़ी हद तक हैंडीकैप की कट ऑफ जो है हाई चली गई है। कुछ जोन ऐसे भी हैं जहां पर जो काफ़ी कम कट ऑफ गई है, वहाँ पे जो है चालीस चालीस नंबर, चौवालीस पैंतालीस नंबर भी काफ़ी ऐसे जोन है जिनकी ग्रेजुएशन की कट ऑफ गई हुई है। तो अब उससे मत आप देखिए जो कुछ हो चुका है, बीत चुका है, उसके बारे में तो हम अब कुछ कहना नहीं चाहेंगे, क्योंकि अभी 20 गुना पास हैं, तो सभी जोन में लगभग लगभग 20 गुना ही पास हैं। अब सी बी टी टू की कट ऑफ देखिएगा कितनी जाएगी, कितनी नहीं, क्या होगा क्या नहीं। तो उससे पहले तो अभी आपके पास जितना भी टाइम है सी बी टी टू की उसमें तैयारी कीजिएगा आप, ठीक है। और सी बी टी टू के अलावा आपके पास ग्रुप डी है, तो उसकी ग्रुप डी की भी तैयारी कीजिएगा। जिन छात्रों का अभी C B T one clear नहीं हुआ है वो आराम से अपना ग्रुप डी की तैयारी कीजिएगा, उस पर फोकस कीजिएगा। जैसा भी होगा, रिवाइज रिजल्ट होगा या नहीं होगा, वो सब जो है वो सबके साथ होगा, ठीक है। अब मैं यही कहना चाहूँगा कि जितने भी सी बी टी टू को लेकर के थोड़ा सा परेशान हैं वो छात्र कि कहाँ कितनी कट ऑफ गई है और कहाँ कितनी कट ऑफ जा सकती है, तो देखिए कट ऑफ तो हाई ही गई हुई है, खास करके बेंगलोर, इलाहाबाद और आपके जो सिकंदराबाद, कोलकाता, ऐसे जोन जिनमें ज़्यादा वैकेंसीज थी उन्हीं की कट ऑफ ज़्यादा हाई चली गई है। जिनकी वैकेंसी कम थी उनकी कट ऑफ कम गई है। उसका कारण है कि आप लोग जो है वैकेंसी देख करके फॉर्म फिलअप करते हो तो उससे जो है आपकी कट ऑफ हाई चली जाती है, ठीक। वहाँ पे सबसे ज़्यादा फॉर्म की संख्या चली गई थी, 22,000 के आसपास फॉर्म थे इलाहाबाद के, इलाहाबाद जोन में, तो वहाँ पे जो है कट ऑफ देखिए काफ़ी हाई चली गई है। अब आप जो है comment करके एक बार हमें बताइएगा कि इसका सी बी टी टू हो चुका है और किस जोन से हुआ है, ठीक है। उसके बारे में हम जो है आपको अगले जो स्टेप होगा हमारा वो बताएंगे कि उससे आपको क्या थोड़ा सा बेनिफिट मिल सकता है, क्या नहीं मिल सकता। एक बार आप जो है अपने जोन के हिसाब से comment करके हमें बताइएगा कि आपका कहाँ से हुआ है और सी बी टी टू हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। अगर आपका नहीं भी हुआ है तो कोई बात नहीं, आप जो है अभी दुखी मत होइएगा, थोड़े से नाराज़ मत होइएगा। हमें पता है कि फील होता है, बड़ी मेहनत करके कितनी तकलीफ़ों से गुजर के 3 साल हो चुके हैं और 3 साल का वेट करते करते इतनी दिन हो चुके हैं मैं N T P C N T P C करते करते और आकर आखिरी में जो रेलवे है उसने इतना बड़ा नुकसान किया है, इतना बड़ा हमें बहुत ज़्यादा इसके लिए जो है अफसोस है। और हम जो है पूरी तरीके से आपको जो है यही कहना चाहेंगे कि कहीं ना कहीं रिवाइज रिजल्ट हो, जितने भी जो भी बड़े बड़े टीचर हैं उनका सहयोग करें आप और सब मिलकर के जो है रिवाइज रिजल्ट लाने की पूरी पूरी कोशिश कीजिएगा, ठीक है। बाकी इस चैनल से बने रहिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।